आपके पांस Redmi का कोई भी मुवाल है और Redmi के मुवाल में 5G है और चलाना चाते हैं या आप नहीं चल रहा है तो आप किस तरीके से आप अपने Redmi के किसी फॉन में Redmi या MI या Xiaomi के किसी फॉन में 5G आप चलाएंगे वो भी फॉरी ठीक है कोई भी सिम हो जीओ हो एर्टेल हो वी हो ठीक है तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दी चैनल को सस्क्राइब कर दी क्योंकि मैं हमेशा आपके लिए य तो आप इसे कैसे अनेविल करेंगे मैं आपको इस वीडियो बताऊंगा तो वीडियो को बिल्कुल भी इसकिप नहीं करना है सबसे पहले आपको अपनी मोबाल की सेटिंग में जाना है और यहां पे आपको शिम कार्ड एंड मोबाल नेटबर्क में जाना है ठीक है यहां आपकी जो भी sim है ठीक है जीओ में चलाना चाहते हैं 5G या Airtail में या V में तो जुश भी sim में चलाना चाहते हैं उस sim को आपको first slot में डालना है ठीक है यानि कि first number पे एक number पे उसके आपको click करना है जैसी आप उसके click करेंगे तो यहां पे आपको देखो क्या करना है यहां प इस पे click करना है यहां पे आपका LTE select हो सकता है तो यहां पे आपको क्या करना है 5G करना है ठीक है सबसे पहले दूसरा मुझा नेटपर पे click करके यह आपका बंध होगा तो इससे आप on कर ली जी ठीक है इतनी सी setting आपको अपने इस setting के अंदर करनी होगी ठीक है दूसरी क्य फिर आपको hedge star hedge star इस तरीके से डालना है तो यहां पे आप देख सकते हैं इस तरीके से option खुल जाएंगे 3 टेस्टिंग करके उपर लिखा होगा तो आपकी sim first load में डली है मैंने पहले ही डलवा दी थी phone information first पे आप click करेंगे जैसे आप इस पे click करेंगे तो इस तरीके से यह आ जाएगा option ठीक है यह देख पा रहे हैं अब आपको पनी screen को ऊपर की तरफ थोड़ा करना है जैसे जैसे ही आप इसे ऊपर की तरफ करेंगे तो यह option जो है mobile radio power यह आपका बंद हो तो इसे on कर लीजिए ठीक है जैसे कि मैं इसे on कर लेता हूं ठीक है इस तरीके से अब य यह वाला option आपको select करना है ठीक है nr only वाला ठीक है उसके बाद आप यहां screenshot ले लीजिए जो भी आपका पहले से था क्योंकि आप फिर से उसे कर लेंगे तो इसे आप screenshot लेजिए इसका तो यहां पे फिर आपको ऊपर करना है इसे screen को फिर यहां पे आपको option देखेगा update का तो update पे click करेंगे और यहां से आपको refresh कर देना है ठीक है update पे click करके refresh करना है फिर आपको क्या करना है यहां से बीच वाला वटन दबा के अब आपको फोन का power वाला वटन जैसे वाल को सुच आफ करते हैं बो वाला वटन दबाना है और यहां से आप मुआल को power off कर देंगे और फॉन थोड़ी दिर बाद एक या आदा मिनिट बाद आन करना है और आपका यहाँ पर 5G नेट चलना स्टार्ट हो जाएगा कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी फिलाल इस पीडियो में लेता हूं विदा जैहिंद बंदे मातरम